Everyone, my name is Manisha Bairagi, welcome to MLT Education Point. Previous lecture में हमने पढ़ा था जेड एन स्टेनिंग के बारे में और आज का हमारा टॉपिक है anticoagulant. ठीक है, तो anticoagulant क्या होता है फ्रेंड्स, यानी कि एंटी मतलब कि होता है कि अगेंस्ट, एंटी मतलब होता है अगेंस्ट और कोएगुलेट मतलब होता है क्लॉट। ठीक है, यानी कि क्लॉट के अगेंस्ट वर्क करता है, क्लॉट को बनाने से रोकता है। ठीक है, यानी कि जब हम ब्लड कलेक्ट करते हैं बॉडी से तो हमें कुछ टेस्ट के लिए जो है वो ब्लड क्लॉटिंग ब्लड की ज़रूरत होती है और कुछ जो होती है वो हमें anticoagulant डालने के बिना क्लॉट के हुए, बिना क्लॉट हुए ब्लड की ज़रूरत होती है। यानी कि हमने ब्लड कलेक्ट कर लिया है, ठीक है, ये दो वाइल्स हैं, इन दो वाइल्स में हमने ब्लड लिया है। अब हमने एक ट्यूब जो है इसमें हमने डाल रखा है anticoagulant, ठीक है, और इसमें हमने कोई anticoagulant नहीं डाला है। ठीक है फ्रेंड, क्लियर है। अब हमने इसमें क्या डाला, ब्लड डाला है, इसमें भी हमने ब्लड डाला है, तो ये anticoagulant के साथ मिक्स हो गया है। यानी कि anticoagulant मैंने आपको बताया कि क्लोटिंग के अगेंस्ट काम करता है, यानी कि क्लोट बनाने से रोकता है। ठीक है, तो इसमें क्या होगा कि क्लोट जो है वो नहीं बनेगा, क्यों? क्योंकि हमने इसमें anticoagulant यूज़ किया है। ठीक है, और इसमें जो है वो क्लोट बन जाएगा। ठीक है, तो कि ये क्या हो जाएगा हमारा, हमसे जब ब्लड को कलेक्शन करते हैं तो कलेक्शन करके मान लो हमने anticoagulant ब्लड में, anticoagulant ट्यूब में ब्लड लिया। ठीक है, अब हमने क्या किया, उसको सेंट्रीफ्यूज किया। तो सेंट्रीफ्यूज करने के बाद अगर हमने anticoagulant यूज़ किया है तो हमें क्या कलेक्ट करना मिलेगा, प्लाज्मा। ठीक है, हमें क्या मिलेगा उसमें, प्लाज्मा। अगर हमने कोई सी भी वाइल में anticoagulant मिक्सचर है और उसमें हमने ब्लड कलेक्ट किया है और उसको हमने सेंट्रीफ्यूज किया है तो हमें उससे क्या मिलेगा, प्लाज्मा। देन अगर हमने कोई anticoagulant यूज़ नहीं किया है और हमने एक वाइल है उसमें क्या लिया है, ब्लड लिया है, तो ठीक है, वो ब्लड को अगर हम सेंट्रीफ्यूज करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, सीरम। ठीक है, तो सीरम और प्लाज्मा में क्या डिफरेंस है, यही डिफरेंस है, और इसके बारे में डिटेल में हम पढ़ेंगे, बट अभी मैं anticoagulant जो है वो किस बेस पे वर्क करता है बस वो बता दे बता रही थी। ठीक है, तो anticoagulant अगर मिल लिया है हमने तो हमें क्या मिलेगा, प्लाज्मा, और अगर उस ट्यूब में anticoagulant नहीं है तो वो क्या कहलाएगा, सीरम। ठीक है, क्यों? क्योंकि उसमें कोई anticoagulant नहीं है। ठीक है, तो वो उसको क्लोट करने से प्रिवेंट नहीं करेगा, तो ऑब्वियसली वो ब्लड जो है वो क्लोट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब आगे बात करते हैं, हमने तो ये तो देखा कि ब्लड जब कलेक्ट करते हैं तो ठीक है, अब anticoagulant क्या होता है, मैंने अभी आपको बताया कि जो है हाँ ब्लड जो है उसको क्लोट करने से प्रिवेंट करता है। देखते हैं, it is a chemical substance used prevent the blood clot, यानी कि आ, क्या करता है, ये एक केमिकल सब्सटेंस है, बहुत सारे केमिकल मिक्सचर से मिलकर बना हुआ होता है। ठीक है, केमिकल सब्सटेंस है जो कि क्या करता है, ब्लड को क्लोट होने से यानी कि ब्लड को जमने से प्रिवेंट करता है, बचाता है, उस ब्लड को जो है वो क्लोट नहीं होने देता है। ठीक है, जो कि हमें बहुत सारे हेमेटोलॉजिकल टेस्ट, बायोकेमिकल टेस्ट, ठीक है, के लिए ज़रूरत होती है। अब देखते हैं prevent clot by inactivate coagulation reaction, यानी कि ये किस बेस पे काम करता है anticoagulant. कुछ anticoagulant जो होते हैं वो कैल्शियम चिलेटर होते हैं, कुछ नॉन कैल्शियम चिलेटर होते हैं, ठीक है। तो कैल्शियम मैं यहाँ पे बता देती हूँ कोएगुलेशन रिएक्शन, यानी कि कोएगुलेशन फैक्टर जो होते हैं, कोएगुलेशन फैक्टर जो हमारी बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, जो कि ब्लड को क्लोट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। तो ब्लड को क्लोट करते हैं वो कोएगुलेशन फैक्टर, ठीक है। तो ये क्या करता है anticoagulant, उन कोएगुलेशन फैक्टर में से किसी भी एक कोएगुलेशन फैक्टर को क्या कर देता है, इनएक्टिवेट कर देता है, ठीक है। और मैंने आपको आ, बताया नहीं, पहले आपने पढ़ा होगा कि जो कोएगुलेशन फैक्टर जो है वो एक चेन के बेस पे काम करते हैं, यानी कि चेन के बेस पे कैसे, यानी कि जैसे मैं हूँ, ठीक है, मेरे पीछे फिर मैंने कोई आ, मेरे पीछे एक और स्टूडेंट है, ठीक है, मेरे पीछे फिर एक और स्टूडेंट है, इस तरीके से एक कोएगुलेशन फैक्टर ये है, एक कोएगुलेशन फैक्टर ये है, एक कोएगुलेशन फैक्टर ये है। अगर बीच में से हमने ये कोएगुलेशन फैक्टर हटा दिया तो क्या होगा, ब्लड जो है वो क्लोट नहीं होगा, यानी कि ये कोएगुलेशन फैक्टर उसको एक्टिवेट करता है दूसरे कोएगुलेशन फैक्टर को, फिर ये कोएगुलेशन फैक्टर इसको एक्टिवेट करता है, और इस प्रकार से जो है वो क्लोट जो है वो बनता है हमारी बॉडी में, ठीक है। बॉडी में नहीं बनता है, बॉडी के आउटसाइड मतलब मैं बता रही हूँ तो ठीक है। ये कोएगुलेशन मैंने बताया कि चेन के बेस पे काम करते हैं, तो बीच में से हमने अगर एक कोएगुलेशन फैक्टर को किसी को भी इनएक्टिवेट कर दिया, यानी कि अगर इसने काम नहीं किया तो ये चेन क्या होगी, टूट जाएगी और आगे क्या होगा, कोएगुलेशन जो है वो नहीं बन पाएगा, ठीक है। तो ये anticoagulant जो है वो इस बेस पे काम करता है कि ये अंदर से कोई से भी जो भी थर्टीन कोएगुलेटेड फैक्टर होते हैं उनमें से एक को क्या कर देता है, इनएक्टिवेट कर देता है, जिससे वो चेन टूट जाती है और क्लोट जो है वो नहीं बन पाता है, ठीक है। सारे anticoagulant जो है वो डिफरेंट डिफरेंट बेस पे काम करते हैं, ठीक है। आगे देखेंगे डिटेल में समझ में आएगा। कैरेक्टरिस्टिक क्या क्या होते हैं, यानी कि जो है हमारा anticoagulant जो होता है वो कैसा होना चाहिए, ठीक है। Keep blood in fluid condition, यानी कि ब्लड को क्या है एक फ्लूइड कंडीशन में रखना चाहिए। ये जो हम कोएगुलेंट यूज़ करते हैं, ठीक है, तो जो भी कोएगुलेंट यूज़ करेंगे उस ब्लड को क्या आएगा, वो फ्लूइड कंडीशन में रखेगा, ठीक है। उसके बाद not change in size of cell, यानी कि हम डिफरेंट डिफरेंट सेल की मार्फोलॉजी के लिए, उसके कंपोनेंट के लिए, जो डिटर्मिनेशन के लिए हम anticoagulant यूज़ करते हैं, ठीक है। तो उसकी जो सेल की मार्फो जो है उसकी सेल की मार्फोलॉजी हो गया, उसका अगर स्टैंडिंग करते हैं, ठीक है, तो उसका बैकग्राउंड जो है वो क्लियर हमें दिखना चाहिए, ठीक है। उसमें ना तो स्वेलिंग होनी चाहिए ना श्रिंकेज होनी चाहिए, यानी कि टोटली उसकी साइज पे कोई भी इफेक्ट नहीं होना चाहिए। Should be soluble in blood, यानी कि जो भी हम ब्लड यूज़ कर रहे हैं उसमें क्या होना चाहिए, सोल्यूबल होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद पर्पस, मेन पर्पस क्या होता है anticoagulant का, मैंने आपको बताया, वैसे भी हेमेटोलॉजिकल स्टडी के लिए करते हैं, कोएगुलेशन स्टडी के लिए करते हैं, हम ब्लड बैंक में ब्लड को प्रिजर्व करने के लिए इसकी स्टडी करते हैं, ठीक है। और भी बहुत सारे फंक्शन होते हैं इसके। Study of various constituent of blood component, यानी कि ब्लड के कंपोनेंट यानी कि जैसे कि टीएलसी हो गया, आरबीसी हो गया, डब्ल्यूबीसी हो गया, ठीक है, बहुत सारे टेस्ट होते हैं, तो उन सब की उनके कंस्टिट्यूएंट को मतलब बनाए रखता है, ठीक है। तो वेरियस कंस्टिट्यूएंट की स्टडी करने के लिए जो है हम इसका यूज़ करते हैं। स्टडी ऑफ कोएगुलेशन की स्टडी करने के लिए भी करते हैं, यानी कि जैसे एपीटीटी हो गया, पीटी हो गया, ठीक है, तो प्रोथ्रोम्बिन टाइम हो गया, इन सबके स्टडी करने के लिए भी करते हैं। Preservation of blood in blood bank, यानी कि ब्लड बैंक में जो है हम ब्लड को प्रिजर्व करते रख आ, करके रखते हैं, इतने टाइम तक स्टोर करके रखते हैं ब्लड को, ठीक है। जैसे हमें किसी को ट्रांसफ्यूज़न की ज़रूरत होती है तो वो किस कैसे हम उसको स्टोर कर सकते हैं, तो वो anticoagulant के द्वारा ही हम उसको स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक है। उसका भी मिनिमम टाइम होता है कि कौन सा एगुलेंट जो है, कोएगुलेंट है, वो कितने टाइम तक उसको स्टोर करके रखता है, ठीक है, वो अलग हो गया। वो हम जब ब्लड बैंक के anticoagulant पढ़ेंगे तो उसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। कॉमन anticoagulant, कौन कौन सा anticoagulant जो है वो रूटीन ब्लड कलेक्शन जो हम करते हैं तो उसमें यूज़ किए जाते हैं। फर्स्ट है EDTA, it is a most anticoagulant routinely used in haematological and various study, ठीक है। सोडियम फ्लोराइड, सोडियम फ्लोराइड के लिए भी हम इस uh, का भी यूज़ करते हैं, हिपेरिन का यूज़ करते हैं, ट्राई सोडियम सिट्रेट, डबल ऑक्सीलेट, इन सब के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। ये तो बस नाम है। आगे बात करते हैं कलर कोड, यानी कि इन anticoagulant के लिए स्पेसिफिक ट्यूब होती है, ठीक है, उनका भी कलर कोड होता है कि मान लो जैसे रेड कलर है तो रेड कलर में कौन सा anticoagulant होता है, ठीक है, उसका फंक्शन क्या होता है, मतलब कि उसको उस ट्यूब को किस चीज़ के लिए यूज़ किया जा रहा है, वो देखते हैं कि कलर। फर्स्ट अब मैंने बताया कि रेड कलर, ठीक है, तो रेड कलर की जो ट्यूब होती है उसमें कोई anticoagulant नहीं होता है। और मैंने अभी बताया आपको कि अगर उसमें कोई anticoagulant नहीं होगा तो ब्लड क्या होगा, क्लोट हो जाएगा, और अगर हम उस क्लोट ब्लड को सेंट्रीफ्यूज करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, सीरम, ठीक है। तो इसका यूज़ जो है हम फॉर ब्लड बैंकिंग के लिए भी करते हैं, ठीक है। ब्लड बैंकिंग में भी बहुत सारे टेस्ट लगते हैं, ठीक है, बायोकेमिस्ट्री टेस्टेस भी होते हैं जो कि सीरम से किए जाते हैं, तो उसके लिए भी यूज़ किए जाते हैं। कुछ टेस्ट में हमें प्लाज्मा की ज़रूरत होती है और कुछ में सीरम की ज़रूरत होती है, और अगर हमें सीरम की ज़रूरत है तो हम रेड ट्यूब का यूज़ करेंगे, उसमें कोई anticoagulant हम नहीं डालेंगे, ठीक है। उसके बाद लिखा है मैंने ten to fifteen minute required for blood clot before centrifugation, यानी कि जब हम सेंट्रीफ्यूज करते हैं तो उससे पहले हमें उस ब्लड को कम से कम 10 से 15 मिनट तक रखना है। 10 से 15 मिनट तक हम उस ब्लड को रखेंगे तब जाके वो आ, मतलब अच्छे से क्लोट होगा, उसके बाद हमें उसको सेंट्रीफ्यूज करना है, तो हमें हमारा जो सीरम मिला है वो बहुत अच्छा प्राप्त होगा, ठीक है। उसके बाद लेवेंडर कलर यानी कि पर्पल कलर की ट्यूब होती है, ठीक है, तो वो पर्पल कलर की जो ट्यूब होती है उसमें कौन सा anticoagulant होता है, उसमें होता है EDTA, ठीक है। EDTA जो है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, वो भी हम डिटेल में पढ़ेंगे।
इसमें क्या करते हैं, हम वुल ब्लड का कलेक्शन करते हैं। ये EDTA जो है वो हेमेटोलॉजिकल टेस्ट, बहुत सारे टेस्ट के लिए यूज़ किया जाता है। तो बाइंड करता है कैल्शियम आयन से। मैंने आपको बताया कि थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर होते हैं, तो उन क्लॉटिंग फैक्टर में से अगर ये किसी एक से बाइंड कर लेता, किससे, कैल्शियम आयन से अगर बाइंड कर लेगा तो कैल्शियम आयन क्या करेगा, वो दूसरे एंटीको सॉरी दूसरे क्लॉटिंग फैक्टर को क्या करेगा, एक्टिवेट नहीं कर पाएगा, और अगर उसको एक्टिवेट नहीं करेगा तो क्लॉट नहीं बनेगा, ठीक है। तो उसके बाद आता है ग्रीन कलर। ग्रीन कलर की जो ट्यूब होती है उसमें क्या प्रेजेंट होता है, उसमें होता है हिपेरिन, ठीक है। हिपेरिन क्या करता है, इनहिबिट करता है थ्रोम्बिन का। इसका यूज़ भी डिफरेंट डिफरेंट, जैसे टीबी गोल्ड के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है, और भी बहुत सारे टेस्ट के लिए यूज़ करते हैं। ये किस बेस पे काम करता है, ये इनहिबिट कर देता है थ्रोम्बिन को। हिपेरिन के बारे में अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे, तब आगे बताऊंगी। और उसके बाद आता है ग्रीन कलर, ठीक है, sorry grey colour. Grey colour की जो ट्यूब होती है उसमें हम यूज़ करते हैं सोडियम फ्लोराइड, ठीक है। सोडियम फ्लोराइड क्या है, एक वीक anticoagulant है, इसीलिए हम इसके साथ जो है वो पोटेशियम ऑक्सलेट यूज़ करते हैं, ठीक है, ताकि ये क्या है अच्छे से कैल्शियम आयन से जो है वो बाइंड करेगा। और भी जैसे ग्लूकोज के यूज़, ग्लूकोज के लिए हम यूज़ कर रहे हैं तो ग्लूकोज में क्या होता है, ये जो ग्लाइकोलिटिक एंजाइम होता है इनोलिस, उसको क्या कर देता है, इनहिबिट कर देता है, ठीक है। तो उसे जो है हम ग्लूकोज की स्टडी के लिए यानी कि ग्लूकोज एस्टिमेशन के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। Light blue colour, light blue colour जो है वो उसमें हम यूज़ करते हैं सोडियम साइट्रेट, ठीक है। सोडियम साइट्रेट अब लाइट ब्लू कलर की जो ट्यूब होती है उसमें पीटी एपीटीटी के लिए यूज़ करते हैं। और अगर ईएसआर के लिए हम यूज़ कर रहे हैं उसमें अगर सोडियम साइट्रेट मिला हुआ है तो उसका कलर जो है वो ब्लैक होता है, ठीक है। यहाँ लिख देती हूँ कि ईएसआर के लिए जो है वो ब्लैक कलर की ट्यूब यूज़ की जाती है और उसमें भी सोडियम साइट्रेट ही होता है, ठीक है। येलो येलो कलर जो होता है उसमें क्या होता है, सिलिका पार्टिकल होता है प्लस सीरम सेपरेटर होते हैं, ठीक है। यानी कि उस सीरम को क्या करता है, ये सेपरेट करता है। ये anticoagulant होता है बट इसमें इससे हमें क्या होगा, सीरम प्राप्त होता है, क्योंकि इसमें क्या है एसएसटी यानी कि सीरम सेपरेटेड है, ठीक है। और ये किसके लिए यूज़ किया जाता है, इलेक्ट्रोलाइट सोडियम पोटेशियम क्लोराइड के लिए और एल्बुमिन के लिए यूज़ किया जाता है। और पिंक कलर जो है उसमें भी ईडीटीए होता है और ये कुम्स टेस्ट के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये तो एक कलर कोड है। अब हम इनके बारे में डिटेल में बात करते हैं कि anticoagulant जो है वो कितने टाइप्स के होते हैं और किस बेस पे जो है वो वर्क करते हैं, ठीक है। तो आगे बात करते हैं हम anticoagulant के बारे में डिटेल में। अब हम बात करते हैं anticoagulant के क्लासिफिकेशन के बारे में कि anticoagulant जो होता है वो दो टाइप्स का होता है। मैंने आपको बताया कि एक तो होता है कैल्शियम चिलेटर और एक होता है नॉन कैल्शियम चिलेटर, ठीक है। कैल्शियम चिलेटर यानी कि वो क्या करता है, कैल्शियम के साथ जो है वो बाइंड करके प्रिवेंट करता है क्लोटिंग से, ठीक है। और ये नॉन कैल्शियम चिलेटर नाम से समझ में आ रहा है कि नॉन कैल्शियम चिलेटर यानी कि कैल्शियम से बाइंड नहीं करता है, इसकी प्रोसेस जो है वो चेंज होती है। कैल्शियम चिलेटर कौन कौन से ऐसे anticoagulant जो है वो कैल्शियम से बाइंड होकर फिर जो है वो क्लोट होने से प्रिवेंट करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट है ईडीटीए, ठीक है, सेकंड है डबल ऑक्सलेट, इन सबके बारे में हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे। ट्राइसोडियम सिट्रेट, ठीक है, और पोटेशियम ऑक्सलेट और अमोनियम ऑक्सलेट, ठीक है।
और नॉन कैल्शियम चिलेटर ये है हमारे, ये क्या है, कैल्शियम चिलेटर, ठीक है। और नॉन कैल्शियम इसमें ये है, यहाँ पे लिख देती हूँ हमें कि कैल्शियम बाइंड, कैल्शियम से बाइंड करता है और ये जो है कैल्शियम से बाइंड नहीं करता है, ठीक है। इसमें कौन कौन से हैं, फर्स्ट है हेपेरिन और सेकंड है वारफरिन, ठीक है। अब हम इनके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। फर्स्ट वन हमने देखा कि कैल्शियम चिलेटर जो है वो EDTA है, ठीक है। EDTA मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो है वो रूटीन anticoagulant है, रूटीनली जो है वो यूज़ किया जाता है मोस्ट, यानी कि हिमेटोलॉजिकल पर्पस के लिए भी और इसके बायोकेमिस्ट्री इन्वेस्टिगेशन के लिए भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। EDTA का फुल फॉर्म मोस्ट इंपॉर्टेंट है point of view main exam and competitive exam, ठीक है। बहुत बार पूछा गया है, आगे भी पूछा जा सकता है कि EDTA का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इथाइलिन डाइअमीन टेट्राएसिटिक एसिड। क्या होता है friends, ethylene diamine tetraacetic acid इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। It is a routine anticoagulant मैंने अभी बताया, और इसका एक और नाम क्या है ये भी इंपॉर्टेंट है कि it is also known as वर्सनेट, ठीक है। क्या नाम है, वर्सनेट, ठीक है, यह भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। उसके बाद है टाइप्स। EDTA जो है वो दो टाइप्स का होता है। मैंने आपको अभी बताया था कि कलर जो होता है वो EDTA का जिस ट्यूब में हम लेते हैं वो कौन से कलर की होती है, पर्पल कलर की ट्यूब होती है, ठीक है। और ये क्या होता है, कैल्शियम चिलेटर, यानी कि कैल्शियम से बाइंड करता है, यानी कि जैसे कि मान लो ये EDTA है, ठीक है, और EDTA उसके बाद ये क्या करेगा, बाइंड करेगा कैल्शियम से, ठीक है, यानी कि कैल्शियम से बाइंड कर लेगा तो क्या होगा, उस कैल्शियम को बाइंड करके यानी कि वो कैल्शियम जो है वो इनएक्टिवेट हो जाएगा और एक्टिवेट नहीं कर पाएगा फर्दर आगे के किसी anticoagulant फैक्टर को, ठीक है। और अगर कोएगुलेंट फैक्टर जो है वो आगे की चेन जो है वो कंटिन्यू नहीं रहेगी तो क्लोट जो है वो नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये बाइंड हो जाएगा और क्या बना लेगा, कैल्शियम प्लस EDTA जो है वो एक कॉम्प्लेक्स बना लेगा। क्या बना लेगा, कॉम्प्लेक्स बना लेगा, इस कैल्शियम से बाइंड हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद टाइप्स मैंने आपको बताया डाई सोडियम और होता है ट्राई एंड डाई पोटेशियम, यानी कि दो तरह की ट्यूब होती है लेवेंडर कलर में, ठीक है। डाई सोडियम हम EDTA भी यूज़ करते हैं या फिर ट्राई या फिर डाई पोटेशियम EDTA भी यूज़ करते हैं। सोडियम का फॉर्मूला यानी मैंने लिखा है यहाँ पे डाई सोडियम यानी कि दो और सोडियम मतलब कि हम लिखते हैं Na, ठीक है। Tri and di potassium, potassium के लिए हम यूज़ करते हैं के, ठीक है, और डाई मतलब कि दो और ट्राई मतलब कि तीन, ठीक है। तो डाई पोटेशियम भी यूज़ करते हैं और ट्राई पोटेशियम भी यूज़ करते हैं। अब कंसंट्रेशन जो है वो बहुत असेंशियल होती है। अगर एक्सेस कंसंट्रेशन जो होती है अगर हो जाती है ट्यूब में, ठीक है, तो जैसे कि मान लो वन एम एल है, वन एम एल में हमें कितना लेना है, ठीक है, उसके हिसाब से हमें लेना है। जैसे वन एम एल में हमने लेना है वन पॉइंट एट मिलीग्राम, ठीक है, और अगर हमने ज़्यादा ले लिया तो वो क्या करेगा, हमारी सेल को जो है वो श्रिंकेज करने लग जाएगा। जो भी आरबीसी हमारी है, डब्ल्यूबीसी, उनको क्या करना लग जाएगा, श्रिंक करना लग जाएगा। श्रिंक मतलब कि सिकुड़ना, ठीक है। तो उसकी मार्फोलॉजी का इन्वेस्टिगेशन जो है हम प्रॉपर नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इस वजह से हमें इसकी एसेंशियल क्वांटिटी जो होती है वो बहुत ज़रूरी होती है। अगर पोटेशियम ट्राई पोटेशियम अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो हमें पर एमएल में 1.8 मिलीग्राम जो है वो पोटेशियम लेना है, ठीक है। वन एम एल ब्लड में कितना लेना है, 1.8 मिलीग्राम जो है हमें ट्राई पोटेशियम यूज़ करना है। और अगर डाई पोटेशियम ट्यूब है तो हमें डाई पोटेशियम कितना लेना है, 1.5 मिलीग्राम 1 एम एल ब्लड में, ठीक है। एक एम एल ब्लड में हमें 1.5 मिलीग्राम लेना है। और अगर डाई सोडियम जो है अगर हम ई डी टी ए यूज़ कर रहे हैं, डाई सोडियम यूज़ कर रहे हैं, तो डाई सोडियम हमें लेना है वो भी 1.5 मिलीग्राम पर एम एल ऑफ ब्लड, ठीक है। अब ये जो है ब्लड को कितने टाइम तक प्रिजर्व करके रख सकते हैं, यानी कि कितने टाइम तक वो क्लोट जो है वो नहीं बनाएगा, तो सिक्स आवर तक ये इसको प्रिजर्व करके रखेगा, ठीक है। यूज अभी ई डी टी ए का यूज जो है वो मैंने आपको बताया haematology, biochemistry as well as use किया जाता है। यूज्ड जो है वो अगर हेमेटोलॉजी में बात करें तो सेल काउंट यानी कि RBC, WBC, platelet count, TLC count, ठीक है, ये सारे काउंट करते हैं। प्लेटलेट काउंट मैंने अभी बताया, इसके लिए भी यूज़ किए जाते हैं। हीमोग्लोबिन एस्टिमेशन के लिए भी यूज़ किया जाता है। ब्लड स्मीयर जो हम बनाते हैं, ठीक है, जो टंग शेप का स्मीयर बनता है ऐसा स्लाइड में, ठीक है, तो उस स्मीयर बनाने के लिए भी अगर क्लोट ब्लड होगा तो उसका स्मीयर हम बना ही नहीं पाएंगे, ठीक है, तो उसके लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। G six P D deficiency, glucose six phosphate deficiency के लिए भी हम इसका यूज़ करते हैं। रेटिकुलोसाइट काउंट के लिए भी हम यूज़ करते हैं। रेटिकुलोसाइट जो एक इरेथ्रोपोइसिस होता है, इरेथ्रोपोइसिस यानी कि फॉर्मेशन ऑफ आरबीसी, तो आरबीसी का फॉर्मेशन जो होता है, तो आरबीसी के फॉर्मेशन से, आरबीसी के मैच्योर होने से पहले की स्टेज है रेटिकुलोसाइट काउंट, तो उसके लिए भी हमें ईडीटीए जो ब्लड की ज़रूरत होती है। एडवांटेज इसके क्या क्या होते हैं, तो advantage it lack its lack effect on the size and morphology and numbers of blood cell count and number of platelet sorry no platelet clumping, ठीक है, यानी कि इसके एडवांटेज क्या क्या होते हैं, ठीक है, तो यानी कि it's lack effect on the size, यानी कि जो आरबीसी हो गई या हम आरबीसी हो गया, डब्ल्यूबीसी हो गया, जो सेल है उसकी साइज पे कम इफेक्ट करता है, ना उसको स्वेल करता है और ना ही उसको ना ही उसको स्वेल करता है और ना ही उसको श्रिंकेज करता है, ठीक है। और उसकी मार्फोलॉजी यानी कि उसका वही साइज शेप वगैरह जो भी है वो जो है सेम वैसे ही बने रहते हैं एज वेल एज जैसे पहले थे, ठीक है। Number of blood cell count यानी कि जो ब्लड सेल का काउंट है वो भी डिक्रीज नहीं होता है, ना ही इंक्रीज होता है, जितना होता है उसको प्रिजर्व करके रख रखता है। नो प्लेटलेट क्लम्पिंग यानी कि प्लेटलेट काउंट भी हम इसमें करते हैं तो प्लेटलेट के क्लम्प बनने से ये प्रिजर्व करता है, क्लम्प जो है वो नहीं बनने देता है, ठीक है, जिससे हमें प्लेटलेट काउंट जो है वो एग्जैक्ट ऑब्जर्व होते हैं। उसके बाद डिसएडवांटेज क्या क्या होता है, मैंने अभी बताया कि इसके क्वांटिटी जो है, इसका कंसंट्रेशन जो है वो बहुत एसेंशियल होता है, ठीक है। अगर हम ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो excess concentration of EDTA cause of RBC shrinkage, यानी कि अगर एक्सेस कंसंट्रेशन हमें कंसंट्रेशन हमें ले लिया, यानी कि वन एम एल में हमने one point M N eight M L लेना है, ठीक है। अगर हमने इससे ज़्यादा यूज़ कर लिया तो क्या होगा, हमारी जो आरबीसी हो गया, डब्ल्यूबीसी या सेल्स जो उनको क्या करने लग जाएगा, श्रिंक करने लग जाएगा। And not suitable for coagulation study, तो कोएगुलेशन स्टडी हम नहीं पर, कर पाएंगे क्योंकि क्लोटिंग फैक्टर जो है वो प्रॉपर इसमें नहीं है, क्योंकि ये कैल्शियम से बाइंड करके बाकी के क्लॉटिंग फैक्टर को इनएक्टिवेट कर देता है, ठीक है। तो कोएगुलेशन फैक्टर के स्टडी के लिए हम इसका यूज़ नहीं करते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट ट्राइसोडियम सिट्रेट के बारे में कि ट्राइसोडियम सिट्रेट जो है वो किस बेस पे काम करता है। एक मिनट, हाँ, तो अब हम पढ़ते हैं ट्राइसोडियम सिट्रेट के बारे में, ठीक है। हम्म, तो अब हम बात करते हैं ट्राइसोडियम सिट्रेट के बारे में। ये भी क्या है, एक कैल्शियम चिलेटर है। कैल्शियम चिलेटर किस बेस पे काम करता है मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। तो ट्राइसोडियम सिट्रेट जो होता है वो दो टाइप्स का होता है। इसमें हम एक यूज़ करते हैं ट्राइसोडियम सिट्रेट और एक यूज़ करते हैं डाइसोडियम सिट्रेट। डाई मतलब मैंने आपको बताया कि दो और सोडियम मतलब कि एन, ठीक है। तो एन ए टू यहाँ पे लिखा है, एन ए थ्री थ्री मतलब कि ट्राइसोडियम और डाई मतलब कि दो, ठीक है। कलर इसका कौन सा होता है, अब इसको हम दो टाइप में यूज़ कर रहे हैं। तो ये ट्राइसोडियम जो यूज़ करते हैं हम, इसका कलर जो होता है ट्यूब का वो स्काई ब्लू कलर का होता है, और अगर हम डाइसोडियम यूज़ करेंगे तो उसका कलर जो है वो ब्लैक कलर का होता है, ठीक है। अब कंसंट्रेशन इसकी कितनी होती है, यानी कि एक ट्यूब में हमें जो ट्यूब है हमारे वन एम एल में हमें कितना लेना चाहिए, ठीक है। तो अगर ट्राइसोडियम हम यूज़ कर रहे हैं तो इसमें three point two gram per litre use करते हैं, और कंसंट्रेशन जो होती है इसकी वन इस टू नाइन होती है। वन इस टू नाइन में हम कैसे बनाते हैं, इसमें हम टू हंड्रेड एम एल ब्लड लेंगे और वन पॉइंट एट एम एल अगर सिट्रेट हम मिक्स करेंगे तो वो वन इस टू नाइन का रेशो बन जाता है, ठीक है। और अगर डाइसोडियम हम यूज़ कर रहे हैं तो इसकी कंसंट्रेशन जो है वो 3.8 ग्राम पर लीटर होती है। ये एग्जाम में पूछा जाता है, point of view main exam और दोनों, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है इनकी कंसंट्रेशन में, ठीक है। जो डाइसोडियम है यानी कि हम किसके लिए यूज़ कर रहे हैं, एपीटीटी के लिए, पीटी के लिए, ठीक है। इनके लिए अगर यूज़ कर रहे हैं तो किसके लिए यूज़ करते हैं इसका, एपीटीटी, ठीक है। पीटी क्लॉटिंग फैक्टर यानी कि कोएगुलेशन के लिए हम इसका यूज़ करते हैं, आ, ये थ्रोम्बिन टाइम के लिए, ठीक है। तो हम इसका कंसंट्रेशन जो है वो 3.2 लेते हैं। और अगर हम ईएसआर के लिए यूज़ कर रहे हैं, ईएसआर में कौन सा ईएसआर, वेस्टर्न ग्रीन वाला, ठीक है। ईएसआर के लिए इसका यूज़ करते हैं तो इसमें हम कितना यूज़ करते हैं, 3.8 ग्राम पर लीटर, ठीक है। कितना, 3.8, और रेशियो जो होता है इसका वन इस टू फोर होता है। इसमें बच्चों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, तो प्लीज़ इसको ध्यान से सुने कि इसका हम यानी कि एपीटीटी और टीटी के लिए जो रेशियो यूज़ कर रहे हैं वो वन इस टू नाइन का होता है, और ईएसआर के लिए जो यूज़ कर रहे हैं वो वन इस टू फोर का होता है। अब इसको प्रिपेयर कैसे करते हैं, वन इस टू फोर, यानी कि फोर हंड्रेड एम एल हम क्या लेंगे, ब्लड लेंगे और वन पॉइंट सिक्स एम एल हम क्या लेंगे, सिट्रेट लेंगे, तो हमारा ये वन इस टू फोर का रेशियो बन जाएगा। और ट्राई सोडियम सिट्रेट हम ए पी टी टी और पी टी के लिए यूज़ करते हैं और डाई सोडियम जो है वो हम किसके लिए, ई एस आर के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। अब ये कैल्शियम जो होता है हमारा क्लोटिंग फैक्टर में थर्टीन क्लोटिंग फैक्टर होता है, सॉरी थर्ड क्लोटिंग फैक्टर होता है, ठीक है। तो ये क्या कर लेता है, ये इनएक्टिवेट कर देता है बाकी के आगे का जो प्रोसेस है, आगे की चेन को, और क्लोट जो है वो नहीं बन पाता है। ये मैं आपको हर बार बता रही हूँ, पहले भी बताया था। और हाँ, ये टॉपिक जो है सारे कंप्लीट होने के बाद इसका जो पीडीएफ जो है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है। तो आप प्लीज़ ज्वाइन टेलीग्राम, ठीक है, तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। और भले ही आपको नोट्स मिल रहे हैं बट आप आपके हाथ से खुद से नोट्स नोट्स ज़रूर बनाएं, ठीक है, क्योंकि खुद से नोट्स बनाए हुए जो अगर हम खुद से नोट्स बनाते हैं तो वो क्या है कि जल्दी याद होते हैं और अपना लिखा हुआ अपने को जल्दी याद होता है, ठीक है। हम्म ऑक्सलेट, अब बात करते हैं ऑक्सलेट की, ठीक है। ये भी कैल्शियम बाइंड है, यानी कि कैल्शियम से बाइंड होकर इनएक्टिवेट कर देता है आगे को, बट ये फॉर्म करता है प्रिसिपिटेट। क्या फॉर्म करता है, प्रिसिपिटेट, ठीक है, प्रिसिपिटेशन फॉर्म करता है, प्रिसिपिटेट फॉर्म करता है कैल्शियम आयन के साथ बाइंड होकर, ठीक है। उसके बाद आ, इसमें हम जो है वो मिक्सचर यूज़ करते हैं, डबल ऑक्सलेट जो हमारा यहाँ आएगा, बट अगर पोटेशियम ऑक्सलेट हम यूज़ करते हैं, ऑक्सलेट में भी हम दो चीज़ें यूज़ करते हैं, पोटेशियम ऑक्सलेट और अमोनियम ऑक्सलेट, ठीक है। पोटेशियम ऑक्सलेट जो है वो उसमें अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो वो two milligram per M L of blood हमें यूज़ करना है। और केमिकल एनालिसिस यानी कि केमिस्ट्री के जो एनालिसिस करते हैं हम बायोकेमिस्ट्री के लिए, उसके लिए इसका यूज़ करते हैं। पीसीवी के लिए और ईएसआर के लिए हम इसका यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। और डबल ऑक्सलेट, डबल ऑक्सलेट नाम से समझ आ रहा है कि हमें ऑक्सलेट जो है वो डबल यूज़ करने हैं। डबल यानी कि हमें पोटेशियम ऑक्सलेट भी यूज़ करना है और डाइसोडियम सॉरी पोटेशियम ऑक्सलेट और अमोनियम ऑक्सलेट जो है वो दोनों ही यूज़ करना है, ठीक है। अब पोटेशियम ऑक्सलेट हमें कितना यूज़ करना है, थ्री पार्ट हमें लेना है पोटेशियम ऑक्सलेट को और टू पार्ट हमें लेना है किसका, अमोनियम ऑक्सलेट का, ठीक है। ये मिलाएंगे तो हमारा रेशियो जो है वो कितने का बन जाएगा, टू इस टू थ्री का रेशियो बन जाएगा। थ्री पार्ट हमें लेना है पोटेशियम ऑक्सलेट और टू पार्ट हमें लेना है अमोनियम ऑक्सलेट, ठीक है। कंसंट्रेशन जो अगर हम लेंगे ट्यूब वन एम एल में, तो वन एम एल में हमें वन टू टू मिलीग्राम जो है इसे यूज़ करना है। इसका यूज़ डबल ऑक्सलेट का किस चीज़ के लिए किया जाता है, कौन से टेस्ट के लिए, हीमोग्लोबिन टेस्ट के लिए भी हम करते हैं, टीएलसी के लिए हम करते हैं, आरबीसी के लिए भी करते हैं, ईएसआर के लिए। ईएसआर कौन सा वाला, विंड्रोप्स ट्यूब के लिए, ठीक है। विंड्रोप्स मेथड के लिए इसका यूज़ करते हैं। और अगर डबल ऑक्सलेट हम यूज़ करते हैं, वो जो है रेयर, बहुत रेयर कंडीशन में, रूटीनली यूज़ इतना नहीं किया जाता है, किया जाता है बट रूटीन इतना नहीं है जितना कि एडीटीए किया जाता है। क्यों? क्योंकि ये ये पोटेशियम ऑक्सलेट जो है वो हमारी सेल को क्या कर देती है, स्वेल कर देता है, और अमोनियम ऑक्सलेट क्या कर देता है, श्रिंक कर देता है। ये सेल को क्या करेगा, श्रिंक कर देगा, और अमोनियम पोटेशियम ऑक्सलेट जो होगा वो क्या कर देगा, स्वेल कर देता है। क्या करेगा, स्वेलिंग कर देगी सेल को, ठीक है। तो ये है हमारा डाइसोडियम और पोटेशियम ऑक्सलेट भी हमने पढ़ा, सिट्रेट भी पढ़ लिया। नेक्स्ट है हिपेरिन। हिपेरिन आपने सुना ही होगा कि हमने जब बेसोफिल पढ़ी थी ब्लड में, जो ल्यूकोसाइट का टाइप्स था, ठीक है, तो बेसोफिल के द्वारा भी हिपेरिन जो है वो प्रोड्यूस करती थी, बेसोफिल और मास्ट सेल दोनों। तो it is a natural anticoagulant. Natural यानी कि हमारी बॉडी में ऑलरेडी हिपेरिन जो है वो प्रेजेंट होता है, जो कि एक्सक्रीटेड यानी कि सिक्रेट या फाउंड होता है किसमें, लीवर में और पेनक्रियाज में भी, also pancreas but liver is the most, है ना। तो लीवर में प्रेजेंट होता है एंड आल्सो प्रोड्यूस्ड बाय किसके द्वारा, मास्ट सेल्स के द्वारा और बेसोफिल के द्वारा, ठीक है। हमने पढ़ा था ब्लड में, तो उसमें बेसोफिल के इसमें हमने देखा था कि हिपेरिन जो है वो एक नेचुरल anticoagulant है और बेसोफिल के द्वारा प्रोड्यूस्ड होता है, जो कि क्या करता है, ब्लड को क्लोट करने से प्रिवेंट करता है, ठीक है। आल्सो कॉल्ड थ्रोम्बोप्लास्टिन, इसे क्या कहा जाता है, थ्रोम्बोप्लास्टिन और एंटीथ्रोम्बिन भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है अभी आगे बताऊंगी, ठीक है। It is also known as thromboplastin and antithrombin. Mode of action है कि, कि किस बेस पे ये काम करता है हिपेरिन, तो यह हिपेरिन जो होता है वो इनएक्टिवेट कर देता है किसको, थ्रोम्बोप्लास्टिन को। किसको इनएक्टिवेट करता है, थ्रोम्बोप्लास्टिन को। और अगर थ्रोम्बोप्लास्टिन इनएक्टिवेट हो जाएगा तो प्रोथ्रोम्बिन की मतलब फैक्टर जो है वो एक्टिवेट नहीं होगा, और प्रोथ्रोम्बिन जो होता है वो इनएक्टिवेट कर देता है किसको, थ्रोम्बिन को, और थ्रोम्बिन इनएक्टिवेट करता है फाइब्रिनोजन को, और फाइब्रिनोजन से फाइब्रिन को इनएक्टिवेट करके क्लोट जो है वो नहीं बनता है, ठीक है। तो ये ऐसे काम करता है कि इसीलिए इसको थ्रोम्बोप्लास्टिन भी कहा जाता है और एंटी थ्रोम्बिन, ठीक है, यानी कि थ्रोम्बिन के अगेंस्ट थ्रोम्बिन को क्या कर देता है, इनएक्टिवेट कर देता है, ठीक है। कलर जो होता है वो इसका कौन से कलर का होता है, ग्रीन कलर का होता है। मैंने आपको बताया ही था जब कलर कोड आप में मैंने आपको बताया। कंसंट्रेशन इसकी हम कितने यूज़ करते हैं, अगर ये जो होता है अवेलेबल होता है ड्राई फॉर्म में भी और लिक्विड फॉर्म में भी, ठीक है। तो ड्राई फॉर्म में अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो हमें यूज़ करना है पर एमएल के लिए zero point one two two milligram हमें यूज़ करना है। और अगर लिक्विड फॉर्म में हम इसको यूज़ कर रहे हैं तो हमें लेना है zero point five to twenty international unit per ML of blood, ठीक है। यूज, इसका यूज़ जो है वो किसके लिए किया जाता है, कौन से टेस्ट के लिए, तो डी डायमर के लिए किया जाता है, टीबी गोल्ड के लिए किया जाता है, ऑस्मेटिक फ्रेजिलिटी के लिए किया जाता है। टीबी गोल्ड हम ट्यूबरकुलोसिस के लिए करते हैं ना, ट्यूबरकुलोसिस के लिए लिया जाता है, ऑस्मेटिक फ्रेजिलिटी के लिए भी यूज़ किया जाता है। एली सेल, एली सेल यानी कि जब एबनॉर्मल सेल जो या एबनॉर्मल कोई भी कंस्टिट्यूट या बॉडी फ्लूइड अगर प्लाज्मा में प्रेजेंट होता है तो उसके लिए किया जाता है। ब्लड गैस एनालिसिस के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये हिपेरिन हो गया। अब इसका डिसएडवांटेज ये होता है कि सबसे पहले तो ये क्या होता है, मोर एक्सपेंसिव होता है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। उसके बाद 24 आवर तक ही इसका इफेक्ट जो वो होता है, कितने आवर तक, 24 आवर तक इसका इफेक्ट होता है।
ट्वेंटी फोर आवर तक इसका इफेक्ट होता है, मोर एक्सपेंसिव होता है, मोर एक्सपेंसिव होता है। प्लस ब्लड स्मीयर के लिए इसका यूज़ जो है वो नहीं किया जाता है, ब्लड स्मीयर जो हम बनाते हैं उसके लिए इसका यूज़ नहीं किया जाता है, और प्लेटलेट के लिए नहीं किया जाता है, ल्यूकोसाइट काउंट के लिए भी नहीं किया जाता है, ठीक है। ल्यूकोसाइट काउंट के लिए ये क्या करता करता है, ब्लड में क्लम्प बना बना देता है। क्या करता है, ब्लड क्लम्पिंग। ये इतने सारे इसके डिसएडवांटेज भी होते हैं, बट मोस्ट जो है वो एडवांटेज भी होते हैं, ठीक है। उसके बाद सोडियम फ्लोराइड। सोडियम फ्लोराइड जो होता है वो prevent clot by chelating agent. ये एक तो ब्लड को क्या करता है, चिलेटिंग एजेंट के द्वारा, यानी कि चिलेटिंग एजेंट के बेस पे काम करता है। चिलेटिंग एजेंट यानी कैल्शियम को बाइंड करना, ठीक है। Plus inhibit glycolytic enzyme enolase, यानी कि ये ग्लूकोज टेस्ट के लिए इसका यूज़ किया जाता है। और अगर ग्लूकोज टेस्ट के लिए हम यूज़ कर रहे हैं तो हमें किसी पेशेंट का ब्लड लेना है तो हम उसका क्या करते हैं, ग्लूकोज चेक करते हैं, ठीक है। ग्लूकोज चेक करते हैं तो हमने ब्लड लिया तो उस पेशेंट की बॉडी में उस वक्त जब हमने ब्लड निकाला तो उस वक्त ग्लूकोज की मात्रा जितनी थी उतनी ही मात्रा हम ब्लड निकाल लें, उसके बाद भी बनी रहे, ठीक है। इसीलिए हम सोडियम फ्लोराइड का यूज़ करते हैं। ये कौन से कलर की होती है, तो ग्रे कलर की होती है। कौन से कलर की होती है, ग्रे कलर की, ठीक है। और कौन से एंजाइम को इनहिबिट कर देती है, इनोलेज एंजाइम को इनहिबिट कर देती है, ताकि ग्लूकोज की मात्रा जो पेशेंट की ब्लड में थी, मतलब ब्लड कलेक्ट करने से पहले, ठीक है, और ब्लड कलेक्ट करने के बाद भी उतनी ही मात्रा ग्लूकोज की बनी रहे, ठीक है, इसीलिए सोडियम फ्लोराइड का यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर हम सोडियम फ्लोराइड यूज़ नहीं करेंगे तो पेशेंट के ब्लड में मान लो कि पहले जो है वो 150 शुगर थी, ठीक है, तो 150 होने के बाद में अगर हम ब्लड जो है वो लेते हैं किसी वाइल में, ठीक है, अगर सोडियम फ्लोराइड हमने यूज़ नहीं किया है तो उसमें क्या आता है कि वेरिएशन आ जाता है। 150 थी, मान लो 200 आ गई, ठीक है, तो वो क्या होगा, बहुत ज़्यादा वेरिएशन हो जाता है, इसलिए हम सोडियम फ्लोराइड यूज़ करते हैं तो उसके ग्लूकोज को जो है वो मेंटेन करके रखती है, ठीक है। इनोलेज एंजाइम को इनहिबिट कर देता है, इसीलिए इसका ये जो है इंपॉर्टेंट भी है। यूज, इसका यूज़ जो है मैंने अभी बताया ग्लूकोज के लिए और ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट के लिए इसका यूज़ किया जाता है। कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन इसकी होती है हमको वन एम एल में जो है वो वन मिलीग्राम जो है वो लेनी रहती है, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा आज anticoagulant के बारे में, और मैंने आपको बता ही दिया है कि आपकी इसकी पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। और हाँ, कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thank you.